नमस्कर के सन भाई और मेरे सांथियों अतुलिकरी से में आप सभी का स्वागत है सांथियों यह जो आप पीछे देख रहे हैं पाई का फॉर्म है जो की काफी अच्छा डेवलप कर रहा था इसमें काफी अच्छे से फ्लावरिंग फ्रूटिंग आ चुकी है काफी अच्छा कर रहा था जो क्या होता है नई हमारी जो पत्य निकलती है वह सिकूडने लग जाती है वह तैयार नहीं हो पाती तो वह खास करके हमारी नई पत्यों में ही अटेक करते हैं और नई पत्यों को वह पुरा सिकूड करके वहीं पर खराब कर देते हैं इसका जो में कारण होता ह हुआ होता है पौधे की रोप प्रतीजरों चंपता जो हावा कमजोर हो जाती है जिसकी वज़े से पौधा में आसानी से वायरस अटेक कर लेता है करते हैं और वाइट फ्लां क्या करता है उसका वाह का काम करता जो कि पूरे एक जगह वायरस आयauen को पूरा ेसित करने के लिए पूरा फैलाने के लिए कारक होता है वाइट अच्टा साब monitor नहीं क्या जा सकता हूं तो अपने आप हीो तो इस लोगा तरGu तो क्या हुआ यह थोड़ा सा लेट हो गए उसको कंट्रोल करने में जिसकी वज़े से पूरा फैल चुका था तो उसको क्या किया हमने जो भी हमारी नई पत्या थी उसको हमने कट करके निकाल दिया बहार जिसके साथ वायरेस भी पूरी बहार निकल चुकी है आप पीछे दे फ्लावरिंग फ्लॉटिंग में आप लोगों को दिखाता हूं काफी अच्छी है जो कि अभी पौधा थोड़ा सा तयार हुआ ही था कि उसमें प्रभावित कर दे जिसकी वज़े से उपर निचे दिख रहे किन काफी अच्छी इसमें फ्लावरिंग है यह आप देख पा र भावित किया है यहां पर देख रहे हैं इधर ठीक है इसको वही उपाय है सांथियो कि आप क्या करें सिधा उसको निकाल करके बाहर निक फेग दें यह देखिए नहीं पत्य अभी कितनी हेल्दी दिख रही है आपको मैं पिचर दिखाता हूं यह देखिए इस प्रकार से जो लोड़ करके बाहर फेग देना है यह जो इस तरह के पत्ति हैं इसको नहीं रखना है आपको कि उम्मीद करता हूं साथ ही आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही अन्य किसन भाईयों के साथ सेयर जरूर करें धन्यवाद